बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना कि छह दर्शनों की वास्तविकता क्या है, सृष्टि बनने के मुख्य तीन कारण कौन-कौन से हैं, निमित्त कारण क्या है, उपादान कारण क्या है, साधारण कारण क्या है। छह दर्शनों में से हमने न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और सांख्य की पद्धति सुन ली थी और योग दर्शन की पद्धति के विषय में हम सुन रहे थे। योग दर्शन की पद्धति में हमने योग के आठ अंगों में से प्रारंभिक चार अंग जो बहिरंग योग हैं उनके विषय में सुना कि यम किसे कहते हैं, पांच यम कौन-कौन से हैं उसकी परिभाषा क्या है, पांच नियम कौन-कौन से हैं उसकी परिभाषा क्या है, आसन किसे कहते हैं, प्राणायाम किसे कहते हैं। तो ये चार अंग हो गए थे। अब आगे हम बाकी चार बचे हुए योग के अंग को समझते हैं। पहले यम, नियम, आसन और प्राणायाम के बाद जो पांचवा अंग है योग का, उसको कहते हैं प्रत्याहार। प्रत्याहार किसे कहते हैं? हमारी जो इंद्रियां हैं, इंद्रियों की वृत्तियां बहिर्मुखी हैं, अर्थात बाहर की तरफ लगती हैं। आप आंख बंद करके बैठना भी चाहेंगे चितवनी के लिए, ध्यान के लिए, तब भी बाहरी वस्तुओं में ही जाएंगे। किसी का मन खाने को याद करेगा, किसी का मन घूमने का करेगा, किसी का मन किसी से मिलने को करेगा, किसी से बात करने को करेगा, या फिर संसारिक कोई काम याद आ जाएगी। तो बाहरी वृत्ति की तरफ जो मन लगा हुआ है, उन वृत्तियों को बाहर जाने से रोकना, पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, उन पांच ज्ञानेंद्रियों के पांच विषय हैं, शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध। इन पांचों विषयों की तरफ जो मन हमारा भागता है उसको रोकना, इसे कहा जाता है प्रत्याहार। लेकिन केवल रोकना मुश्किल हो जाता है। जैसे हमें कभी-कभी, हमने पढ़ा होगा शायद या टीवी वगैरह में देखा है, जब हम नदी में बांध बनाते हैं तो बांध बनाने के लिए पहले तो नदी के जल को नहर में छोड़ा जाता है। क्यों? क्योंकि केवल बांध बना करके पानी को रोकना संभव नहीं होता है। कभी न कभी नदी के दबाव से फिर वो इस तरह से टूट जाता है, बांध ऐसे गिर जाता है कि जो लाभ होना चाहिए उसकी जगह पर नुकसान होता है। इसीलिए हमारी जो इंद्रियां हैं, इंद्रियों के विषय को भी केवल जबरदस्ती रोका नहीं जा सकता है, उनको भी किसी न किसी तरफ दिशा देनी पड़ती है। तो उसको दिशा देने का नाम है धारणा। चित्त की वृत्तियों को हमने रोका, उसको कहते हैं प्रत्याहार, और उसको किसी एक स्थान पर लगाए रखना उसको कहते हैं धारणा, जिसके लिए पतंजलि मुनि कहते हैं देशबंध चित्तस्य नाम धारणा। किसी एक देश में, किसी एक स्थान में चित्त की वृत्तियों को बांधे रखना, उसको धारणा कहा जाता है। और जिन चित्तवृत्तियों को हमने किसी जगह पर बांधा, वहीं पर लगातार लंबे समय तक रोके रखना, कैसे? कहते हैं तत्र प्रत्ययिकतानता ध्यानम। जैसे हमने देखा होगा कि जो एक, एक बर्तन है, बर्तन में नीचे पैदा में छेद कर दिया जाए छोटा सा, और उस बर्तन में तेल डाल दिया जाए, तो उस छेद में से तेल लगातार धार की तरह गिरता है। और कैसे गिरता है? बिल्कुल इस प्रवाह के साथ में गिरता है कि वो तेल की धारा हिलती नहीं है। ऐसा लगता ही नहीं कि ऊपर से कुछ गिर रहा है, निरंतर बहता रहता है, बिल्कुल भी धार नहीं हिलती है। इसी तरह से हमारी चित्त की वृत्तियां भी किसी एक स्थान पर इस तरह से टिक जाएं कि बिल्कुल भी हिलडुल ना करें, एक ही स्थान पर टिके रहें, तो कम से कम तीन घंटे तक जब ये अवस्था प्राप्त होती है हमें, तो उसको कहते हैं ध्यान।
और उसके बाद आती है समाधि, जो आठवां अंग है योग का, उसे कहा जाता है समाधि। समाधि का तात्पर्य ये हुआ कि चित्त की सभी वृत्तियां समाप्त हो गई हैं, कर्म के सारे बंधन समाप्त हो गए हैं, और अब जब जीव अपने शुद्ध अवस्था में है, जब जीव अपने शुद्ध स्वरूप को देख रहा है और परमात्मा के स्वरूप को भी देख रहा है, उसको कहते हैं संप्रज्ञात समाधि। और जब साधक अथवा जब योगी परमात्मा में पूरी तरह से डूब जाता है, अपने अस्तित्व को भी भुला जाता है, तो उस अवस्था को कहते हैं असंप्रज्ञात समाधि। तो ये योग के आठ अंग हैं: यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। और जैसा कि कल मैंने कहा था कि योग के मार्ग में नौ प्रकार की बाधाएं आती हैं। हम चितवनी करते हैं ना, चितवनी यदि हम करते हैं तो हमें नौ प्रकार की बाधाएं आएंगी। किसी को कोई बाधा परेशान करती है, किसी को कोई बाधा। ये इस बात पर निर्भर करता है कि हमने कितना किया है। सबसे पहली जो बाधा है वो है व्याधि। व्याधि का तात्पर्य है रोग। शरीर में जितने भी रोग होते हैं, मुख्य रूप से वात, पित्त और कफ के आधार पर जब शरीर में इनका बैलेंस बिगड़ जाता है, शरीर में इनकी मात्राएं ऊपर नीचे हो जाती हैं, तो किसी न किसी प्रकार का रोग होता है। और ये रोग ध्यान में बैठने में बाधक होते हैं। जैसे बच्चों को थोड़ा शांत कर दीजिए, बच्चे आप बाहर जा कर के खेलिए या यहाँ पे शांति से बैठिए। तो जब हम ध्यान में बैठते हैं, हमें कभी शरीर में दर्द होता है, कभी सिर में दर्द होता है, या कभी सर्दी खांसी जुकाम परेशान करती है। यदि किसी प्रकार के रोग के कारण हम बैठ नहीं पा रहे हैं तो उसको कहते हैं व्याधि। दूसरा है स्त्यान। योग दर्शन में पतंजलि मुनि ने कहा, व्याधि स्त्यान संशय प्रमाद आलस्य अविरति भ्रांति दर्शन अलब्ध भूमिकत्वम चित्त विक्षेपास्ते अंतराया। सबसे पहले व्याधि को हमने सुना। दूसरा है स्त्यान, अर्थात ध्यान से जी चुराना।
बचने की कोशिश करना। कई बार हम अलग अलग तरह के बहाने करते हैं ना कि ना करना पड़े तो अच्छा है, तो ये भी एक तरह की बाधा है। हमारी आत्मा को पता है कि क्या सही है क्या गलत है, हमारी आत्मा को पता है कि करना चाहिए, पर मन वहां से जी चुराने की कोशिश करता है, तो ये दूसरी बाधा है। तीसरा है संशय। संशय का मतलब यह है कि करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ऐसा होता है ना, करें या ना करें, इस प्रकार की जो भावना होती है उसको संशय कहते हैं। फिर चौथी जो बाधा है उसको कहते हैं प्रमाद। प्रमाद किसको बोलते हैं? जैसे दो शब्द आते हैं, एक शब्द है आलस्य और दूसरा शब्द है प्रमाद। प्रमाद का तात्पर्य है लापरवाही, कि पता तो है कि करना है या करना चाहिए, पर हम लापरवाही कर देते हैं कि अरे कोई नहीं, आज नहीं तो कल कर लेंगे, अभी तो हमारे पास बहुत समय है, ऐसा सोचते हैं ना। जवानी में पता चल गया कि ध्यान करना है तो सोचते हैं कि अभी तो हम जवान हैं, हमारी अभी तो खाने खेलने कूदने की उम्र है। फिर थोड़ी उम्र बढ़ती जाती है, धीरे धीरे करके उसी प्रमाद में गुजर जाता है, लापरवाही में गुजर जाती है उम्र। और फिर एक अवस्था ऐसी आती है कि जो पहली बाधा थी व्याधियाँ, वो व्याधियाँ परेशान करती है। बुढ़ापे में किसी न किसी प्रकार का रोग होता है, बैठना चाहते हुए भी नहीं बैठ पाते। तो इसलिए प्रमाद को भी ध्यान की, ध्यान में आने वाली बाधा बताई गई है। उसके बाद है आलस्य। आलस्य का तात्पर्य है सुस्ती। जैसे तमोगुण की अधिकता के कारण कभी चित्त में भारीपन सा रहता है। हम मान लीजिए कि रात को समय पर तो सो गए थे, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे हम सो गए, सुबह उठ भी जाते हैं, शाम को सोच करके सोते हैं कि सुबह उठ के ध्यान करना है, पर सुबह उठे, जग तो गए, नींद खुल गई, पर उठ करके हाथ मुंह धो करके बैठने का मन ही नहीं करता, बस पड़े रहने का मन करता है। तो उसको कहते हैं सुस्ती, आलस्य। उसके बाद है अविरति। अविरति का तात्पर्य क्या है कि जो विषय हैं, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, उनमें चित्त बार-बार लगता है। हमने बैठना शुरू किया, पर कभी कोई विषय याद आ रहा है, कभी कोई विषय याद आ रहा है, तो उसको कहते हैं अविरति। विषयों में राग का होना, विषयों की तरफ जब हमारे चित्त में राग पैदा हो जाता है, आकर्षण पैदा होता है, तो बैठना चाहते हुए भी आंख बंद करके तो बैठे हुए हैं, पर मन ही मन राज्य का ध्यान करना छोड़ करके हम उन विषयों के ख्यालों में, ख्याली पुलाव में खोए जा रहे हैं, तो वो हो गया अविरति। उसके बाद है भ्रांति दर्शन।
भ्रांति दर्शन का तात्पर्य है एक ही विषय में दो अलग अलग प्रकार का जब ज्ञान होता है उसको भ्रांति दर्शन कहा जाता है। जैसे किसी ने हमें बता दिया कि ध्यान में इस तरह से बैठना चाहिए, दूसरे व्यक्ति ने कोई अलग तरीका बता दिया, किसी ने बता दिया कि ये खाना छोड़ो, दूसरे ने बता दिया कि नहीं नहीं खाने से कुछ नहीं होगा, खाओ कोई कोई बात नहीं। दो अलग अलग तरह की जब बातें एक ही विषय में सुनने को मिलती है तो हमें ये बात समझ में नहीं आती है कि ये वाला सही है कि वो वाला सही है। तो उस अवस्था को कहते हैं भ्रांति दर्शन। और फिर इसको हम विपरीत ज्ञान भी कहते हैं या गलत जानकारी। तो ये आठ हो गए और अंतिम है अलब्ध भूमिकत्वम। अलब्ध भूमिकत्वम का तात्पर्य है कि हम ध्यान में बैठे, मन लगना शुरू भी हुआ, बहुत देर तक एकाग्र होता है, लेकिन कुछ समय के बाद में फिर उसमें से मन हट जाता है। जो समाधि की अवस्था है उस समाधि की अवस्था की प्राप्ति नहीं होती है, तो उसको कहते हैं अलब्ध भूमिकत्वम। ये आठवां। और अंतिम जो नौवां है उसको कहते हैं अनवस्थितत्वम। अनवस्थितत्वम का मतलब समाधि तक भी हम पहुंच जाते हैं पर उसमें स्थित नहीं हो पाते। लंबे समय तक बैठ गए, मान लीजिए कि तीन घंटे तक ध्यान कहते हैं, तीन घंटे तक की अवस्था को हम पाँच छः घंटे तक भी बैठे रह गए, चित्त भी एकाग्र हो गया, कुछ समय के लिए समाधि की अवस्था में भी पहुंच गए, हम अपनी शुद्ध अवस्था में पहुंच गए हैं, पर फिर उस वो भंग हो जाती है समाधि की अवस्था, तो बार बार वो जो टूटने की अवस्था है उसको कहते हैं अनअवस्थितत्व, वहाँ स्थित न रह पाना। तो समाधि के मार्ग में आने वाली ये नौ बाधाएं हैं। अब ये समस्या तो मैंने बता दी, समाधान क्या है इसका? तो समाधान भी योग दर्शन में ही बताया हुआ है। क्या कहा है? अभ्यास वैराग्याभ्याम तन्निरोधः। अभ्यास और वैराग्य से, दो चीजों से, निरंतर अभ्यास करने से, वैराग्य से, और सतु दीर्घ काल नैरंतर्य सत्कार आसेवितो दृढ़ भूमि। दीर्घकाल मतलब लंबे समय तक और लगातार वैराग्य पूर्वक अभ्यास करने से हमारी समाधि लग जाती है, हमारा ध्यान लग जाता है। अब हमसे कमी कहाँ पे होती है? लंबा समय तो हम कर लेते हैं, पर निरंतर नहीं हो पाता है। जैसे आप में से कोई ऐसा होगा जो आठ दस साल से ध्यान कर रहा होगा, चितवनी कर रहा होगा, पर वो आठ दस साल लगातार नहीं हुए हैं। दो चार दिन किए, फिर किसी न किसी बहाने से व्याधि, स्त्यान, संशय, प्रमाद, आलस्य, अविरति, इनमें से किसी के कारण छूट गया। फिर दो चार महीने के बाद लगा कि नहीं, हमें तो ध्यान करना चाहिए, हमने स्वामी जी की चर्चा सुनी या वाणी पढ़ी तो फिर लगा कि ध्यान करना चाहिए, फिर से हमने बैठना शुरू किया। उसके बाद फिर दो चार दिन, आठ दस दिन किए, फिर छूट गया। तो जब हम ऐसा करते हैं आलस्य के कारण, प्रमाद के कारण, किसी भी कारण से, तो हमारा ध्यान नहीं लग पाता है। इसीलिए लंबे समय तक और लगातार करना पड़ता है। और इसमें निराश होने की ज़रूरत नहीं है कि इतने लंबे साल, इतने लंबे समय से हमें दर्शन नहीं हो रहा है, दस दस साल हो गए, बारह बारह साल हो गए। देखिए, देवचंद्र जी हैं, अभी तो बीतक ही सुन रहे हैं हम। देवचंद्र जी ने ग्यारह वर्ष की उम्र में राज्य को पाने की राह चुना और पूरा का पूरा जीवन उसमें लगाया। एक घंटे दो घंटे की बात नहीं, पूरा जीवन उसमें लगाया। दिन में तीन तीन घंटे की परिक्रमा वो करते रहे। फिर जब सोलह साल के हुए, सोलह साल की अवस्था में घर बार छोड़ करके, सोलह साल लगभग छः सात महीने की उम्र हुई थी, घर बार छोड़ करके निकले, कच्छ में पहुंचे, वहाँ विभिन्न योगियों से योग विद्या भी सीखी है। और उसके बाद हरिदास जी के वहाँ भी उन्होंने ध्यान की प्रक्रिया सीखी, ध्यान करते हैं। और चालीस वर्ष की उम्र तक इस तरह से पूरा प्रयास करने के बाद तब जा कर के उन्हें दर्शन होता है। हमारे अंदर तो अभी वो वैराग्य नहीं है ना। हमने पूरा जीवन राज्य के लिए भी नहीं दिया, हमने पहला नंबर राज्य का भी नहीं रखा है। हमारे जीवन में राज्य कौन से नंबर पर आते हैं? हम में से शायद सौ में से कोई एक व्यक्ति कह पाएगा कि मेरे लिए राज्य पहले और बाकी दुनिया बाद में। हमारे लिए तो दुनिया पहले आती है। मान लीजिए कि अभी अचानक से राज्य हमारे सामने आ जाएं और कहें कि चलो परमधाम लेके चलते हैं, तो हम तुरंत बिना कुछ सोचे समझे राज्य के साथ जाने के लिए राजी होंगे, या फिर हम कहेंगे राज्य थोड़ी देर के लिए रुक जाइए, हम पहले घर वालों को बता देते हैं कि मेरी चिंता मत करना, तभी भी हमें घर वालों की चिंता हो रही होगी। तो राज्य पहले नंबर पर नहीं आ रहे हैं। तो जो पहला स्थान राज्य को देकर लंबे समय तक वैराग्य पूर्वक, क्या कहा है, अभ्यास वैराग्याभ्याम तन्निरोध, वैराग्य पूर्वक जो लगातार ध्यान करता है उस वो चितवनी के मार्ग पर, समाधि के मार्ग पर आगे बढ़ सकता है। अब प्रश्न ये है कि अभ्यास किसको कहते हैं?
तो योग दर्शन में ही कहा है, तत्र स्थितौ यत्नो अभ्यास। ध्यान लगाने के लिए, समाधि की प्राप-, प्राप्ति करने के लिए जो प्रयास किया जाता है उसको अभ्यास कहते हैं। और वो प्रयास का मतलब ऐसा नहीं हम आंख बंद करके बैठे वो अभ्यास हो रहा है, ऐसा नहीं। युक्तिपूर्वक समाधि लगाने के लिए, ध्यान लगाने के लिए तीन चीजों की आवश्यकता पड़ती है। एक है वैराग्य, एक है विवेक और एक है पुरुषार्थ। तीन चीजें कौन कौन सी? विवेक, वैराग्य और पुरुषार्थ। विवेक, वैराग्य और पुरुषार्थ सब में अलग-अलग मात्रा में होती है। तो इसको हमने तीन कैटेगरी में बांटा है, न्यून, मध्य और तीव्र। किसी में कम विवेक होता है, किसी में मध्यम प्रकार का विवेक होता है, किसी में बहुत अधिक विवेक होता है, बहुत ज्यादा विवेकी होता है। इसी तरह से कोई किसी की, किसी में तीव्र उत्साह होता है पुरुषार्थ, किसी में मध्यम उत्साह होता है, किसी में कम उत्साह होता है। इसी तरह से वैराग्य भी किसी में कम होता है, किसी में मध्यम होता है, किसी में तीव्र होता है। तो तीन कैटेगरी करके हमने विवेक, वैराग्य और पुरुषार्थ के हमने नौ भेद बताए। तो योगी नौ प्रकार के होते हैं। किसी में वैराग्य, विवेक और उत्साह तीनों थोड़े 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 होते हैं, किसी में तीनों थोड़े मध्य मध्य होते हैं, किसी में तीनों तीव्र तीव्र होते हैं, किसी में विवेक कम है, वैराग्य थोड़ा ज्यादा है, उत्साह और ज्यादा है। इस तरह से मिला करके नौ भेद बनते हैं। तो जब हम ध्यान में बैठते हैं, मैंने कहा विवेक पूर्वक, जब हम बैठे कोई भी परेशानी आ रही है तो उसको हम याद रखें कि आज हम किस परेशानी की वजह से, जैसे नौ बाधाएं बताई ना, व्याधि से लेकर के अलब्ध भूमिकत्वम तक, ये नौ बाधाओं को हम याद रखें कि इनमें से कौन सी बाधा के कारण आज हम ध्यान में नहीं बैठ पाए। यदि मान लीजिए कि पहला, पहला, पहली बाधा है रोग है, रोग के कारण नहीं बैठ पाए तो हम क्या करेंगे? रोग के निदान के लिए प्रयास करेंगे। तो रोग के निदान के लिए भी जो हमने कल सुना यम नियम आसन प्राणायाम, तो आसन प्राणायाम इत्यादि रोग के निदान के लिए है कि अच्छे से आसन प्राणायाम किया जाए। और जो आयुर्वेद इत्यादि ब-, बनाई गई है उन सब का कारण भी ये है कि पहली बात आसन प्राणायाम से रोग हो ही ना, ताकि ध्यान में ल-, लगातार बैठा जा सके। और यदि किन्हीं कारणों से रोग होता है तो आयुर्वेद चिकित्सा के माध्यम से उन रोगों को दूर किया जाए और फिर व्यक्ति ध्यान में बैठ सके। तो हम जब ध्यान में बैठे तो एक एक चीज़ को ध्यान रखें कि आज इस कारण से नहीं बैठ पाए, कल उसको हटाने का प्रयास करें। तो इसको कहते हैं अभ्यास। तत्र स्थितो यत्नो अभ्यास। तो अभ्यास तो ये हो गया। अब वैराग्य किसे बोलते हैं?
वैराग्य का मतलब ऐसा नहीं कि हमने गृहस्थी के कपड़े छोड़ दिए और साधु वाले कपड़े पहनना शुरू कर दिए, किसी विशेष प्रकार की वेशभूषा धारण कर ली, सिर के बाल मुड़वा लिए अथवा जटाएं बना ली, उसको वैराग्य नहीं कहते। वैरागी कोई व्यक्ति घर में रहते हुए भी हो सकता है। जैसे किसी साधु ने कहा, ज्यों जल भीतर कमल रहे जल में डूबत नाही, साधु जग में रहत भी लिप्तवान होना है। वैराग्य की परिभाषा क्या है? योग दर्शन में कहा, दृष्टा अनुश्रविक विषय वितृष्णस्य वशीकार संज्ञा वैराग्यम। दो चीजों की हमें लालच होती है। वैसे लालच बहुत सारी चीजों की है, पर दो कारणों से। एक, किसी के विषय में देख करके, दूसरा किसी के विषय में सुन करके। लेकिन तब जब हमने उन दोनों चीजों का पहले अनुभव कर रखा हो। दो चीजों से देखकर या सुन करके हमारे मन में तृष्णा की उत्पत्ति होती है, लेकिन पहले कभी अनुभव कर रखा हो तब। अब मान लीजिए कि हमने किसी भी विषय को सुना, कोई चीज़ हमने पहले अनुभव कर रखी है, किसी को हमने खा रखा है, कहीं किसी जगह पे घूमने गए हुए हैं, तो हमें इस चीज़ का अनुभव हुआ और फिर हमने अपने कान से सुना, आंखों से देखा, उसके विषय में तृष्णा हुई, लालच हुई, उसको रोकना, उस तृष्णा को वश में करना, उसको कहते हैं वैराग्य। तो उस वैराग्य पूर्वक और अभ्यास पूर्वक जब हम लगातार लगे रहते हैं, तब हमारी अवस्था ऐसी बन पाती है कि हमारा ध्यान लग जाता है, हमारी समाधि लग जाती है। तो ये योग के आठ अंग हैं और योग के मार्ग में आने वाली नौ बाधाओं को हमने सुना, उनको दूर कैसे किया जाता है वो भी सुना। बस ये है कि जितने भी लोग वास्तव में उन बाधाओं को हटाना चाहते हैं तो उनके लिए उपाय यही है कि यत्न करें, बार-बार प्रयत्न करें, हार न मानते हुए पूर्ण उत्साह के साथ में, पूर्ण पुरुषार्थ के साथ में लगातार करते रहें। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कुछ समय के बाद में अवस्था ऐसी आती जाएगी कि हम इन बाधाओं को एक एक करके समाप्त करते जाएंगे। व्याधि हट जाएगी, संशय, प्रमाद, आलस्य, विरति सब हटते जाएंगे। अच्छा, जो संशय है और भ्रांति दर्शन है, उनको हटाने का जो उपाय है वह है स्वाध्याय। तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान, ये तीनों भी ध्यान के मार्ग में बहुत अधिक सहायक होते हैं। तपः, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान। तप का मतलब यह है कि जो भी परेशानी आए ध्यान के मार्ग में, उन परेशानियों को सहन करना। स्वाध्याय का तात्पर्य है कि आत्मा और परमात्मा के विषय में बताने वाले ग्रंथों को पढ़ना, सुनना, प्रवचन इत्यादि को सुनना। और ईश्वर प्रणिधान का तात्पर्य कि हमारा ये जो शरीर है, ये जो संसार है, ये सब परमात्मा की बनाई हुई कृति है। और ऐसा मानते हुए जो जो भी कार्य हम करें उसको बिना उसमें लिप्त हुए निष्काम भाव से करना, उसको कहते हैं ईश्वर प्रणिधान। तो ये तीन भी हमें ध्यान के मार्ग में सहायक होते हैं। जैसे नौ बाधाएं हैं, इस तरह से साधक भी, सहायता करने वाले भी बहुत सारे हैं। तप हो गया, स्वाध्याय हो गया, ईश्वर प्रणिधान हो गया, अभ्यास, वैराग्य, ये सब चीज़ें हमारे लिए साधक है। तो बाधक के साथ साथ में हमारे पास साधक भी हैं, सहायक भी हैं। उन सब के अभ्यास से हम कुछ समय में ही अपनी आत्मिक उन्नति कर सकते हैं, ध्यान समाधि के मार्ग पर पहुंच सकते हैं। तो ये योग के अंग हो गए। अब यहाँ पर योग दर्शन के जो आचार्य हैं वो क्या कह रहे हैं कि इन आठ अंगों के द्वारा, योग के आठ अंगों के द्वारा जो ब्रह्म इस शरीर में ही है और इस संसार के कण कण में नभ समान व्यापक है, उसको हम पा सकते हैं, मथ सकते हैं। अब श्री जी ने प्रश्न किया कि श्री जी पूछ्यो प्रश्न विवेके, मेटो आशंका ए चित देके। श्री जी कह रहे हैं कि आचार्य जी, मेरे इस प्रश्न को अथवा मेरी इस आशंका को आप समझाइए कि ब्रह्म सच्चिदानंद स्वरूप जगत असत जड़ दुख को रूप। ये संसार कैसा है? असत जड़ और दुख रूपी है, और ब्रह्म सच्चिदानंद है। धर्म ग्रंथ क्या कहते हैं? असत जड़म च दुखम च माया रूपम त्रिधा स्मृतम अतः तद विपरीतम ही सच्चिदानंद लक्षणम। दोनों विपरीत है एक दूसरे के, तो दोनों एक दूसरे में व्यापक नहीं हो सकते। जैसे तेल और पानी है, तेल और पानी कभी भी आपस में मिल नहीं सकते, आप कोशिश करेंगे तब भी नहीं मिला पाएंगे। दोनों का गुण धर्म स्वभाव ही अलग अलग है। जैसे दिन और रात एक साथ नहीं रह सकते, वाणी कहती है सत असत पटंतरो जैसे दिन और रात, सत सूरज सब देख ही जब प्रगट भयो प्रभात। सत्य और असत्य तो सूर्य और रात्रि की तरह है, सूर्य और अंधकार की तरह है। जहां अंधकार है वहां सूर्य नहीं, अथवा जहां सूर्य है वहां अंधकार नहीं। तो इस संसार के कण कण में परमात्मा परमात्मा व्यापक नहीं हो सकता। दूसरी बात, कि ये जो तर्क दिया जाता है संसार में कि परमात्मा तो कण कण में व्यापक है, लेकिन जैसे दूध के कण कण में घी व्यापक होता है, प्रत्येक बूंद में घी व्यापक होता है, लेकिन उसको पाने के लिए पहले जमाना पड़ता है, दही जमाना पड़ता है, मथना पड़ता है, तब घी की प्राप्ति होती है। लेकिन ये दृष्टांत ही गलत है। ये दृष्टांत कैसे गलत है? जब सब कुछ ब्रह्म ही ब्रह्म है, यहाँ जब दूध की बात करते हैं, दूध अलग है, दूध का जो गुण सूत्र है, फॉर्मूला है, वो अलग है, घी का गुण सूत्र अलग है, जबकि ब्रह्म का तो गुण एक ही है। ब्रह्म जहां कहीं भी होगा वो सच्चिदानंद ही होगा। यदि इंडिया में परमात्मा है, भारत में, तो यहाँ सच्चिदानंद होगा। अरब में जाएगा तो वहां पर नहीं, सत नहीं रहेगा, वहां केवल चेतन रहेगा। यूरोप में जाएगा तो वहां केवल आनंद रहेगा, ऐसा नहीं है। और जिस ब्रह्मांड को हम देख रहे हैं, ऐसे ऐसे असंख्य ब्रह्मांड हैं, अनंत कोटि ब्रह्मांड हैं, हर ब्रह्मांड में जो ब्रह्म है वह सच्चिदानंदमय ही होगा, उसकी जो सत्ता होगी वो अलग है। तो आप कहीं भी जाएंगे ब्रह्म तो सच्चिदानंदमय ही होना चाहिए। जब आप ब्रह्म को सर्वत्र व्यापक कह रहे हैं, यहाँ तो सबके गुण सूत्र अलग अलग हो रहे हैं। यहाँ दूध में से दही जमाने वाला बैक्टीरिया अलग पदार्थ है, दूध में से जो दही हो गया, दही अलग पदार्थ हो गया, अब वो दूध नहीं रहा। उसके बाद जिस पात्र में, जिस बर्तन में दूध को दही बनाया जाता वो बर्तन अलग चीज है, जिससे मथा जाता है वो मथानी अलग चीज है, और जो मथने वाला है वो अलग चीज है। यहाँ एक व्यक्ति दूध में से दही जमा करके मथ रहा है, पर जहां ब्रह्म की बात आ रही है तो ये तो ऐसा हो गया कि घी में से घी को घी ही अलग कर रहा है। क्योंकि जब सबको ब्रह्म कह रहे हैं तो मैं भी ब्रह्म हुआ, मैं ब्रह्म को कहाँ ढूंढने जाऊं और क्यों ढूंढूं? ब्रह्म कैसा है? ब्रह्म को कहा गया है प्रज्ञानम ब्रह्म, ब्रह्म ज्ञानमयी स्वरूप है। कम ब्रह्म खम ब्रह्म, ब्रह्म आनंदमयी स्वरूप वाला है, तो वो इस संसार के कण कण में व्यापक नहीं हो सकता है। इसलिए जो बात की जाती है कि योग की मथनी के द्वारा मथना और फिर घी निकालना, ये दृष्टांत गलत है। हाँ, जो योग के आठ अंग हैं ये तो सही है, पर यह कहना कि संसार के कण कण में परमात्मा व्यापक है और योग के द्वारा उनको इस संसार में ही पाया जा सकता है, तो वह गलत है। ब्रह्म अपनी सत्ता से इस संसार के कण कण में सत्ता से व्यापक है, लेकिन जैसे मान लीजिए कि एक घड़ा है, घड़ा बनाने वाला कौन है? कुम्हार। तो घड़े को देख करके सत्ता से व्यापक होने का तात्पर्य, घड़े को देख करके हम ये जानते हैं कि ये कुम्हार के द्वारा बनाया हुआ है। अब आप घड़ा फोड़ करके उसके कण कण में कुम्हार को ढूंढने लग जाओ या कुम्हार के गुण को ढूंढने लग जाओ कि कुम्हार तो चेतन है और घड़ा जड़ है, कैसे हो गया, तो ये संभव नहीं है। हमारे भारतवर्ष में वर्तमान में अभी नरेंद्र मोदी जी का शासन चल रहा है, उनकी सत्ता चल रही है। पूरे भारत में आप अरुणाचल चले जाएं, चाहे जम्मू कश्मीर चले जाएं, चाहे केरला, तमिलनाडु, किसी भी राज्य में चले जाएं, पूर्व से लेकर के पश्चिम तक कहीं चले जाएं, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, वहाँ मोदी जी का ही शासन होगा। पर वहाँ आप गड्ढा खोद करके ढूंढने लग जाएं कि मोदी जी, मोदी जी कहाँ है, नहीं होगा ना। इसी तरह से सत्ता से व्यापक होने का ये तात्पर्य है और स्वरूप से व्यापक होने का तात्पर्य ये है कि ब्रह्म अपने दिव्य ब्रह्मपुर में, जिसको हम परम धाम कहते हैं, वहाँ अपने स्वरूप से व्यापक है और उसके सत अंग अक्षर के मन के सांकल्पिक स्वरूप से ये सृष्टि बनी है। तो इस सृष्टि में उसकी सत्ता व्यापक है। जो परमात्मा है वह इस संसार का निमित्त कारण है। तो जब श्री जी ने इस तरह से समझाया, अब योग दर्शन के जो आचार्य हैं वो भी पीछे हट गए और उसके बाद आए वेदांत दर्शनी। वेदांत किसको कहते हैं? दो शब्द मिलके बना है, वेद का अंत, है ना, वेद और अंत। यहाँ अंत का मतलब ऐसा नहीं कि वेद को खत्म कर दिया, समाप्त कर दिया। यहाँ अंत का मतलब यह है, वेदांत का तात्पर्य यह है, वेद का तात्पर्य होता है ज्ञान। वेद का तात्पर्य है ज्ञान। आप जब ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं तो ज्ञान का लक्ष्य क्या है? अध्यात्म के मार्ग पर आप बढ़े हैं तो आप जिस ज्ञान को ग्रहण कर रहे हैं उसका अंतिम लक्ष्य है ब्रह्म, परमात्मा। तो यहाँ वे ज्ञान के अंतिम लक्ष्य अर्थात परमात्मा के विषय में इस दर्शन में बताया गया है, इसलिए इसको वेदांत दर्शन कहा जाता है। अब कह रहे हैं, फिर वेदांती दर्शन जेही ब्रह्म बिना कछु कहत न तेहि। वेदांती कह रहे हैं कि इस संसार में जो कुछ भी है वह परमात्मा है। मैं भी परमात्मा हूँ, अहम ब्रह्मास्मि, तुम भी परमात्मा हो, तत्त्वमसि। इस संसार में जो कुछ भी दिखाई पड़ रहा है सर्वम खलु इदम ब्रह्म, मेरी जो आत्मा है अयम आत्मा ब्रह्म, वह भी ब्रह्म है। अब ऐसा कह रहे हैं कि सब कुछ ब्रह्म है, लेकिन साथ में ये कह रहे हैं कि माया को अनाद पुनः कहे, कहते हैं माया अनादि है, माया सदा ब्रह्म मध्य रहे, और जो माया है वह हमेशा ब्रह्म के मध्य रहती है अथवा ब्रह्म के अंदर रहती है।
जो वेदांती हैं, वेदांत मत के बहुत सारे सिद्धांत निकले एक ही वेदांत दर्शन से। एक सिद्धांत है अद्वैतवाद का। ये जो आचार्य हैं ये अद्वैतवादी हैं, जो ये कहते हैं कि ब्रह्म के बिना कुछ है ही नहीं। और उसी वेदांत मत से एक सिद्धांत निकला है द्वैतवाद का, जो माया और ब्रह्म दो के अस्तित्व को मानते हैं। इसी वेदांत दर्शन से एक मत निकला है, उसको कहते हैं त्रैतवाद। त्रैतवाद का मतलब तीन सत्ता अनादि है, माया, जीव और ब्रह्म। माया, जीव और ईश्वर जिसको कहते हैं। तो बहुत सारे संप्रदाय एक ही वेदांत दर्शन से बने हैं। अद्वैत है, द्वैत है, त्रैत है, शुद्ध अद्वैत है, विशिष्ट अद्वैत है, ऐसे बहुत सारे मत हैं। यहाँ श्री जी के साथ अब क्या बात कह रहे हैं, माया माहे ब्रह्म है व्यापक। माया में ब्रह्म व्यापक है, सर्वदेशी है, सर्वलायक। वह जो ब्रह्मा है वह सर्वदेशी है, इस संसार के हर कण में वह व्यापक है। ब्रह्म बिना दूजा जो देखे तिनको हम अज्ञानी लेखें। कहते हैं कि ब्रह्म के बिना कोई दूसरी पदार्थ को देखता है तो उसको हम अज्ञानी कहते हैं। फिर क्या कह रहे हैं, अणु ते तुम हस्ती लो जानो। अणु मतलब सूक्ष्म से सूक्ष्म पदार्थ से लेकर के बड़े से बड़े हाथी तक जो कुछ भी है वह सब ब्रह्म है। इच्छा रहित सबनते न्यारा, करता कर्म न कछु विचारा। वह ब्रह्म किसी का कर्म भी नहीं है, न करता है, किसी कर्म का वो करता नहीं है, और वह इच्छा से रहित है। देखिए हर लाइन में विरोधाभास है, हर पंक्ति में। यदि हम ये कह, यदि ये कह रहे हैं कि ब्रह्म बिना जो कुछ देखता है उसको हम अज्ञानी कहेंगे, लेकिन जो अज्ञानी है वो भी ब्रह्म है उसी सिद्धांत के अनुसार। जब सब कुछ ब्रह्म है, जो तुम सर्वत्व सर्वत्र ब्रह्म कहो तब तो अज्ञान कछु ना है। क्या कह रहे हैं श्री जी ने प्रश्न किया, जो तुम सर्वत्र ब्रह्म कहो तब तो अज्ञान कछु नाही, तो खट शास्त्र भय काहू को मोह ऐसी आवत मन माहे। श्री जी कह रहे हैं कि जब सब कुछ ब्रह्म है तो अज्ञान नाम का कोई पदार्थ ही नहीं है, और जब अज्ञान है ही नहीं तो छह दर्शनों की रचना क्यों हुई है, वेदांत दर्शन की रचना क्यों हुई है? तब तो कोई ज्ञानी नहीं, कोई अज्ञानी नहीं, कोई भक्त नहीं, कोई परमात्मा नहीं, ध्यान समाधि साधना भक्ति की कोई आवश्यकता ही नहीं, क्योंकि सब ब्रह्म है। ब्रह्म को किसी प्रकार की कमी नहीं है, ब्रह्म में किसी प्रकार की कमी नहीं है। कह रहे ब्रह्म विषय माया कछु नाही, तीन काल रहित नहीं ताही। पुनः अनाद माया को कही, ब्रह्म सर्वत्र माया विदलही। कह रहे हैं कि ब्रह्म में तीनों कालों में माया का अस्तित्व नहीं होता है। न भूतकाल में ब्रह्म में माया विराजमान थी, न वर्तमान में है, न भविष्य में होगी। और पुनः अनाद माया को कही, आप माया को अनादि भी कहते हैं। जब माया अनादि है और ब्रह्म में नहीं है, इसका मतलब वो कहीं ना कहीं तो है। और जहां माया है, अगर आप कहते हैं कि ब्रह्म तो सर्वत्र है, फिर माया और ब्रह्म कभी एक हो ही नहीं सकते। पुनः अनाद माया कही कौन भात है सोए, निराकार साकार के कहो भेद जो होए। श्री जी कह रहे हैं कि जब आप माया को अनादि कह रहे हैं तो बताइए कि माया निराकार है कि साकार है? और जब साकार है तो सर्वव्यापक नहीं हो सकती, किसी एक स्थान पर होगी। और यदि निराकार है तब तो माया और ब्रह्म कब मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे और कैसे मिलेंगे, क्योंकि कोई निश्चित स्थान नहीं होता है। कह रहे हैं भिन्न आत्मा जगत ते शंकर कही प्रकाश। शंकराचार्य जी ने कहा है कि आत्मा जो है वो जगत से अलग है, संसार से अलग है, आत्मा का अस्तित्व अलग है। जब ये सृष्टि नहीं थी तब भी आत्मा का अस्तित्व था। उपनिषद क्या कहते हैं? आत्मा वा इदम अग्र आसित, इस सृष्टि के अग्र अर्थात पहले भी आत्मा का अस्तित्व था। तो सृष्टि के, सृष्टि जिसका निर्माण हुआ है, जो कि अनादि नहीं है, यहाँ आत्मा के अस्तित्व को सदा से कहना, परमात्मा को सदा से कहना, ये भ्रांतिजनक तथ्य है, ये सत्य नहीं है। अब श्री जी ने इस तरह से वेदांत दर्शन की भी खंडनी की। अब चार वैष्णव के आचार्य परास्त हो गए, दसनाम सन्यासी भी अपने अपना मत बता करके पीछे हट गए, वो भी परास्त हो गए। छह दर्शन के आचार्य हैं, छह दर्शन के आचार्य ने भी अपना अपना सिद्धांत बताया, श्री जी के प्रश्न के सामने नहीं टिक पाए तो क्या हुआ? ए सबे खट दर्शनी खट शास्त्र आचार्य जोए, न्यारे न्यारे मत सबे सुने श्री राज ने सोए। श्री जी ने सबके अलग अलग मत को सुना और उसके बाद क्या हुआ? अब सभी मत के आचार्यों ने श्री जी को प्रश्न पूछा कि हमने अपनी पद्धति तो बता दी और हमारे मत से आपको संतुष्टि नहीं हुई, अब आप अपने संप्रदाय के विषय में बताइए, अपने मत के विषय में बताइए कि आपका मत क्या है। और ऐसे मत बताना, शास्त्रों का प्रमाण देकर, ग्रंथों का प्रमाण देकर के, साक्षियां देकर के बताना कि आपकी जो पद्धति है वो नई है कि पुरानी है या किस तरह से है। तो श्री जी ने अब जवाब दिया। श्री जी कहते हैं कि ये संत जनों, आप हर प्रकार के विरोध को छोड़कर सत्य को स्वीकार करने की प्रवृत्ति से, सत्य को स्वीकार करने की भावना से मेरी बात को शांति से सुनना। हरिवंश पुराण में वेदव्यास जी ने राजा जन्मे जैसे एक बात कही थी कि एक अनहोनी घटना होने वाली है, भविष्य में घटित होने वाली है। वो अनहोनी घटना कौन सी? कि ब्रह्म रूप मुनि अर्थात ब्रह्म मुनि प्रकट होने वाले हैं। तो राजा ने पूछा जन्मेजय ने कि सृष्टि के प्रारंभ से लेकर के आज तक कितने सारे ऋषि मुनि हुए, सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार हुए, सुखदेव जी हुए, आप व्यास जी हुए, मारीची, कश्यप, विश्वामित्र, वशिष्ठ, कितने ही ऋषि हुए। इतने ऋषि मुनियों में क्या कोई ब्रह्म मुनि नहीं हुआ अब तक, जो आप कह रहे हैं कि भविष्य में ब्रह्म मुनि आने वाले हैं? तो व्यास जी राजा से कहते हैं जन्मे जैसे कि नहीं, आज तक ऋषि मुनि तो हुए हैं पर ब्रह्म मुनि आज तक नहीं हुए हैं और वे 28वीं कलयुग में आने वाले हैं। और ये बात केवल हरिवंश पुराण में ही नहीं, पुराण संहिता में भी ये बात बताई गई है। क्या कहा है? कलीर धन्य, कलीर धन्य, कलीर धन्य महेश्वर, यत्र ब्रह्म प्रियाणाम च वासनाम समुपाविशन। वह 28वां कलयुग धन्य है जहां पर ब्रह्म प्रिया जो ब्रह्म मुनि है वह आने वाले हैं। अब उनकी पह-, उनकी पहचान भी बताई व्यास जी ने। क्या कहते हैं? उत्तम पुरुष बिन और को देवी देव न ध्याय। कि वो जो ब्रह्म मुनि होंगे वो उत्तम पुरुष अर्थात एक परमात्मा के बिना किसी और देवी देवता का ध्यान, किसी और देवी देवता की भक्ति नहीं करेंगे। और वो ऐसा ज्ञान बताएंगे, अकथ कथा नौतन कहे जग सुन पूजे ताहे। ऐसी कथा बताएंगे, ऐसा ज्ञान बताएंगे जो आज तक किसी ने कही नहीं होगी, सुनाई नहीं होगी। ऐसी नई बात बताएंगे जिसको सुनकर दुनिया के लोग उनकी पूजा करेंगे कि ऐसा ज्ञान तो हमने कभी सुनी ही नहीं थी। तो हरिवंश पुराण में ये चौथे अध्याय में ये बात बताई गई है कि अभाविनो भविष्यन्ति मुनयो ब्रह्मरूपिण उत्पन्ना ये कलौ युगे प्रधान पुरुषाश्रया कथा योगेन तान सर्वान पूजयिष्यन्ति मानवा यस्य पूजा प्रभावेन जीव सृष्टि उद्धारणम।
कि आज तक जो घटना घटित नहीं हुई थी ऐसी घटना कलयुग में होने वाली है। ब्रह्म मुनि आने वाले हैं, प्रधान जो उत्तम पुरुष है उस परमात्मा के साथ में। और कथा योगेन तान सर्वान पूजयिष्यन्ति मानवा यस्य पूजा प्रभावेन जीव सृष्टि उद्धारणम, जिनकी पूजा करने से जीव सृष्टि का भी उद्धार होगा। इस तरह से बात बताई। कहते हैं या भांत वेद उपनिषद में विध विध कही बनाए, इस प्रकार वेदों में, उपनिषदों में और अनेक अठारह पुराणों में भी हमारी बात बताई गई है, हमारी पद्धति के विषय में बताई गया है। यदि आप ग्राहक हैं, यदि आप वास्तव में इस चीज़ को लेना चाहते हैं तो हम बताएंगे और आप उसको ग्रहण करना। वेद उपनिषद आदि के प्रमाण से हम समझाएंगे। तो सबने चित्त में ये बात ले ली, जितने भी वहाँ पर आचार्य जन थे उन्होंने सोचा कि ये तो किसी तरह से बंधन में नहीं बंधने वाले हैं। उन्होंने सोचा कि जैसे इन्होंने हमें प्रश्न पूछा, जैसे हमने पद्धति बनाई, वैसे ही हम भी उनको एक एक प्रश्न पूछते हैं। हो सकता है किसी एक प्रश्न में तो फंस जाए, किसी एक प्रश्न का उत्तर इनको ना आए, और एक भी प्रश्न में यदि फंस गए तो हम इनकी बात स्वीकार नहीं करेंगे, इनको हम फंसा देंगे। ऐसा सोच करके अब उन आचार्यों ने प्रश्न पूछा, चौबीस प्रश्न पूछे। पूछिए धाम क्षेत्र संपदा, तब जवाब नहीं आए। उन्होंने कहा कि हम इनके संप्रदाय की पद्धति पूछते हैं, हो सकता है कि ये बंध जाएं। कहते हैं स्वामी विध संप्रदाय की कहो साख दे सोए, ज्यो हम अपनी सबने कही त्यों तुम कहो प्रसन्न होए। कहते हैं कि प्राणनाथ जी से कहते हैं, हे स्वामी जी, वैसे स्वामी सन्यासी को कहा जाता है, यह श्री जी कोई साधारण सन्यासी नहीं है, पर उन लोगों को पहचान नहीं है, तो वे इस तरह से प्रयोग कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जैसे हमने अपनी पद्धति बताई थी वैसे ही आप भी कहिए। क्या बताइए? शाखा शिखा कहो अपनी, फिर कहो सूत्र विचार। अपनी शाखा क्या है, शिखा क्या है, सूत्र क्या है, सेवन किसे आप कहते हैं, किसकी सेवा करते हैं, आपका गोत्र क्या है, आपका इष्ट क्या है, साधन किस साधन को आप मानते हैं, मंत्र कौन सा है, पुरी कौन सी है, किसको आप देवी मानते हैं, किसे शाला कहते हैं, क्षेत्र कौन सा है, सुख विलास का स्थान कौन सा है, तीर्थ कौन सा है, आपका ज्ञान कौन सा है और आपके ज्ञान को मानने का फल कौन सा है, आपका निवास कौन सा है और आपका संप्रदाय कौन सा है। इस तरह से कुल मिलाकर चौबीस प्रश्न इन्होंने श्री जी से पूछे। तो श्री जी ने क्या कहा कि कृपा दृष्टि बोले तबे सुनो साध सब कोय, कि ये साधुजनों संतजनों आप सुनिए, एक एक प्रश्न का उत्तर हम आपको देंगे।
श्रुति स्मृति की साख दे कहो तुम्हें समझाए। वेद और स्मृतियों की साक्षी देकर के हम आपको समझा कर कहेंगे, लेकिन यदि आप सच्चे दिल से ग्राहक होंगे, ग्रहण करने वाले, तो आप समझेंगे, तो आपके अंदर का जो कलयुग रूपी अज्ञानता रूपी जो भ्रम है वह समाप्त होगा, अन्यथा नहीं होगा। इसीलिए ग्राहक के भाव से स्वीकार करने के, सत्य को स्वीकार करने के भाव से आप सुनना, अन्यथा नहीं समझ पाएंगे। ऐसा कहकर श्री प्राणनाथ जी ने हरिद्वार में अब निजानंद संप्रदाय की पद्धति बतानी शुरू की। सबसे पहले क्या कह रहे हैं, श्री निजानंद संप्रदाय की पद्धति। सतगुरु ब्रह्मानंद है। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे। सबसे पहले प्रश्न था, सतगुरु कौन है, किसे कहते हैं। पहले तो हम समझें कि सतगुरु क्या है। हमें गुरु का तो पता है थोड़ा बहुत, सतगुरु किसे कहेंगे। गुरु शब्द दो भिन्न भिन्न अक्षरों से मिलके बना है, गु और रु। गु अर्थात अंधकार और रु का अर्थ है प्रकाश। जो अंधकार से प्रकाश की तरफ ले चले, जो अज्ञानता के अंधकार से ज्ञान के प्रकाश की तरफ लेके जाए, उसे गुरु कहते हैं। सामान्य रूप में हमें सबसे पहला जो ज्ञान मिलता है वो सामान्य रूप में अपनी माता से मिलता है, उसके बाद पिता से मिलता है, और फिर जब हम विद्यालय जाने लगते हैं, स्कूल जाने लगते हैं, तो वहाँ पर गुरुओं से मिलता है। तो माता पिता और जो शिक्षा देने वाले गुरु हैं, इन तीनों को गुरु कहा जाता है। और जो व्यक्ति आत्मा और परमात्मा के विषय में ज्ञान देता है, सत के विषय में ज्ञान देने वाला सतगुरु कहलाता है। अब सत कौन है? दो ही चीज सत है वैसे देखा जाए तो, एक आत्मा और दूसरा परमात्मा। तो जो आत्मा और परमात्मा के विषय में ज्ञान दे वो सतगुरु है। अब वो ज्ञान कौन दे सकता है? इस संसार में कोई भी ऐसा नहीं है जो उस परमात्मा का ज्ञान दे सके। कौन दे सकता है? जो स्वयं परमात्मा है वही अपना ज्ञान दे सकता है। तो इस संसार में जितने भी गुरु हैं उन सबने भी ज्ञान प्राप्त किया तो कहाँ से प्राप्त किया? उस परमात्मा से।
इसीलिए योग दर्शन में कहा, स एस पूर्वेशाम गुरुणाम अपि गुरु काले नानवच्छेदात। वह जो परमात्मा है वह सभी गुरुओं का भी गुरु है। जितने ऋषि मुनि हुए, जिनके हृदय में वेदों का ज्ञान आया, जिन्होंने उपनिषद लिखे, जिन्होंने दर्शन लिखे, इन सभी ऋषियों का भी जो गुरु है वो परमात्मा है। क्योंकि जो गुरु है इस संसार में जिससे हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है, वो तो कुछ समय पहले था नहीं और कुछ समय पहले रहेगा नहीं। तो सच्चा जो गुरु है वो केवल परमात्मा ही है। तो जो मूल सतगुरु है वो कौन है? परमात्मा। वाणी क्या कहती है? सतगुरु मेरा श्याम जी, मैं अहनिस चरणे रहूं, सन्बंध मेरा याही सो, मैं ताथे सदा सुख लहूं। हमारे जो मूल सतगुरु हैं वो तो श्याम जी अर्थात परम धाम में विराजमान, कंचन वर्ण की आभा से युक्त जो स्वरूप है सिंहासन में, वह राज्य जिसको श्याम कहा है। श्याम किसे कहते हैं? तप्त कंचन वर्ण आभा सा श्यामा इति उच्यते। जैसे कंचन होता है कुंदन, सोने को जब सोलह साढ़े सोलह बार तपाया जाता है तो उसमें एक तरह की लालिमा आती है, वैसी लालिमा युक्त वर्ण का जो स्वरूप है उसे श्याम कहा जाता है। और ऐसा वर्ण किसका है? राज्य का। हम कहते हैं ना, मुख मेरे महबूब का रंग अति उज्जवल गुलाल। वो जो गुलाल है वह कुंदन की तरह, कंचन की तरह है। तो वैसे स्वरूप वाले हमारे प्राण प्रियतम अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी, वह हम सबके मूल सतगुरु हैं। अब यहाँ जो बात कही है सतगुरु ब्रह्मानंद है, इसको हम दो तरह से समझ सकते हैं। ब्रह्मानंद का तात्पर्य ये भी हो सकता है कि जो ब्रह्म है, जो राज्य हैं, वह आनंद स्वरूप है। तैतरीय उपनिषद में कहा गया है आनंदो ब्रह्म इति व्यंजनात्। जो ब्रह्म है वह आनंदमयी स्वरूप है। हम भी तो कहते हैं ना सच्चिदानंद स्वरूप है। तो राज्य आनंद के स्वरूप हैं। ऐसा जो आनंदमयी ब्रह्म है वह ब्रह्मानंद है। ब्रह्म जो आनंद स्वरूप है तो उसे सदगुरु कहा गया है, तब भी कोई हर्ज नहीं है। और यहाँ जागनी के ब्रह्मांड में राज्य के द्वारा जो ज्ञान प्रदत्त किया गया वह श्यामा जी को प्राप्त हुआ और श्यामा जी ने आगे ज्ञान पहुंचाया। तो ब्रह्म की आनंद अंग, श्यामा जी को हम आनंद अंग कहते हैं ना, तो ब्रह्म की आनंद अंग श्यामा जी हैं, उनके द्वारा यहाँ पर ज्ञान प्राप्त हुआ, तो हम उनको भी सदगुरु कह सकते हैं। हाँ, जब मूल सतगुरु की बात होगी तो वह राज्य के लिए ही प्रयोग होगा।
इस जागनी के ब्रह्मांड में हम चार तरह से सदगुरु को समझते हैं, सदगुरु को मानते हैं। एक मूल सदगुरु राज्य, दूसरे दो तनों में बैठ करके राज्य के आवेश ने लीला की, जिनको हम श्यामा जी के दो जामे भी कहते हैं, दो तन भी कहते हैं, एक देवचंद्र जी और एक श्री प्राणनाथ जी, दोनों को सदगुरु कहा है। तीसरे छठे दिन की लीला में विभिन्न परमहंसों के अंदर बैठ करके राज्य ने लीला की, राज्य के जोश ने लीला की। इंद्रावती जी के माध्यम से आवेश का हिस्सा उन्हें प्राप्त हुआ और कुछ कुछ समय तक उस तन से राज्य की लीला हुई। उन परमहंसों को भी हम सदगुरु कहते हैं। तो जिस समय उन परमहंसों का तन रहा है उस समय राज्य में और उनमें कोई फर्क नहीं है। वाणी कहती है ना, बंदगी इनकी और खुदाई की बीच नहीं तफावत, कोई अंतर नहीं है। पर हम फंसते कहाँ पर हैं कि उस तन के चले जाने के बाद भी हमें जुड़ना तो मूल स्वरूप से चाहिए था, उस मूल सदगुरु से चाहिए था। क्योंकि क्या कहा है, मैं अहनिश चरणे रहूं, राज्य के चरणों में रहना है ना। लेकिन मूल स्वरूप से जुड़ने की बजाय हम सब किसी न किसी तन को पकड़ते हैं। जैसे किसी ने बड़े महाराज जी परमहंस महाराज श्री राम रतन दास जी को देखा होगा, उनके समय में रहा होगा, तो वो उनको ही राज्य मान करके उन्हीं की चितवनी करते हैं, उन्हीं का ध्यान करते हैं। जिन्होंने सरकार श्री से तारतम्य लिया होगा वो सरकार श्री को ही राज्य मान करके उनको ही सब कुछ कहते हैं। जिन्होंने बाबा दयाराम जी से तारतम्य लिया होगा वो उनको ही सब कुछ मानते हैं और प्राणनाथ जी से भी बड़ी शोभा, बड़ी महिमा उनकी बताते हैं कई बार। जिन्होंने मंगलदास गुरु जी से तारतम्य लिया होगा वो उनको बड़ा बताते हैं। जबकि आप यदि उन चारों परमहंसों से पूछें कि किसकी चितवनी करनी चाहिए, किसकी भक्ति करनी चाहिए, वो चारों परमहंस मूल स्वरूप की ओर संकेत करेंगे या मूल स्वरूप की ओर बताएंगे कि उनका ध्यान करो, उनकी भक्ति करो। तो वो जो मूल स्वरूप राज्य हैं वही हम सबके मूल सतगुरु हैं। तो ये तीसरे सदगुरु हो गए। और चौथे, इस संसार में हम किसी से तारतम्य भी लेते हैं तो हम उनको भी सदगुरु कहते हैं, पर जिनसे हमने तारतम्य ज्ञान लिया वो सभी, सबकी अवस्था एक जैसी नहीं होती है। कौन परमहंस अवस्था में पहुंचा है, कौन नहीं पहुंचा है, क्या पता है ना। तारतम्य ज्ञान तो कोई भी दे सकता है, राज्य तक कोई भी पहुंचा सकता है। इसलिए हमें, मुझे ऐसा लगता है कि यदि हमें किसी तन को यदि सहायक बनाना भी हो तो परमहंसों को सदगुरु के रूप में मानना चाहिए, अथवा जो गुम्मट जी में विराजमान महामती जी हैं उन्हें हमें सदगुरु के रूप में देखना चाहिए और फिर मूल स्वरूप से हमें जुड़ना चाहिए। किसी भी व्यक्ति विशेष से हमें इस तरह से नहीं जुड़ना चाहिए, क्योंकि व्यक्ति में सैकड़ों अवगुण हो सकते हैं। और जब हम चितवनी की बात करते हैं, हम चितवनी में बैठें, सदगुरु का ध्यान करना पड़ता है शुरू में।
परम धाम तक ले जाने के लिए। अब जिस सदगुरु का हम ध्यान कर रहे हैं उनके दर्जनों अवगुण हमें पता है, तो ऐसे में हमारा मन ध्यान में लगेगा ही नहीं। इसलिए हम परमहंसों को ही सदगुरु के रूप में देखें, अथवा महामती जी जो गुम्मट जी में विराजमान है, या फिर मूल स्वरूप को देखें। तो जो गादी पर बैठे हैं या फिर जो प्रचार प्रसार में लगे हैं वे सभी सतगुरु का रूप नहीं हो सकते, ऐसा हमें समझना चाहिए। तो ये पहला हो गया सतगुरु ब्रह्मानंद है। आगे कह रहे हैं सूत्र है अक्षर रूप। अक्षर ब्रह्म को सूत्र कहा है। अक्षर को सूत्र क्यों कहा है? देखिए, सूत्र किसे कहते हैं? जैसे कोई गणित है, गणित का कोई प्रश्न है, उस प्रश्न को हल करने के लिए हम किसी न किसी प्रकार का सूत्र लगाते हैं। जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो A square plus B square plus two A B बोलते हैं। सूत्र पता नहीं होगा तो आप उस प्रश्न का हल नहीं कर पाएंगे। बिना सूत्र को जाने आप निर्णय तक, परिणाम तक नहीं पहुंच सकते। इसी तरह से अक्षर को जाने बिना आप अक्षरातीत तक नहीं पहुंच सकते, इसीलिए अक्षर ब्रह्म को सूत्र कहा है। और आगे कहते हैं शिखा सदा इनसे परे। जो शिखा है, शिखा उससे भी परे है, अर्थात जो हमारी शिखा है वह अक्षर से भी परे। अक्षर से परे क्या है? अक्षर से परे क्या है? अक्षरातीत। तो वो हमारी शिखा है। वैसे इस संसार में सूत्र और शिखा किसको बोलते हैं? शिखा और सूत्र ज्ञान के प्रतीक होते हैं। शिखा ज्ञानमयस्य उपवितम च तन्मयम, ब्रह्म उपनिषद में कहा है कि शिखा और सूत्र ज्ञान के प्रतीक हैं। तो अक्षर ब्रह्म को जाने बिना हम अक्षरातीत तक नहीं पहुंच सकते, इसलिए सूत्र है। और जो शिखा है वह अक्षर से भी परे की है, जिसको हम अक्षरातीत कहते हैं, वो हमारा, वो हमारी शिखा है। जैसे शिखा का जो स्थान होता है वो शरीर में सबसे ऊपर होता है, जिसको हम चोटी कहते हैं ना, जिस स्थान में ब्रह्मरंध्र होता है, दसवां द्वार होता है, उसको हम शिखा कहते हैं। और सामान्य रूप से जब ध्यान की प्रक्रिया सिखाई जाती है तो सामान्य योगियों को ब्रह्मरंध्र में ध्यान करने के लिए अथवा दसम द्वार में ध्यान करने के लिए कहा जाता है। हम इस तरह दसम द्वार में तो ध्यान नहीं करते, हम जब ध्यान करते हैं तो परम धाम की चितवनी करते हैं। वह परम धाम जो अक्षर से भी परे अक्षरातीत है, वह हमारी शिखा है। और चेतन चिद जो अनुप, जो कि चेतन है और अनुपम है, ऐसे ऐसी अनुपम स्वभाव वाले अक्षरातीत वह हमारी शिखा है। अब आगे ये तो तीन ही प्रश्न हुए, चौबीस प्रश्न थे ना, सतगुरु, सूत्र और शिखा। अभी तीन प्रश्नों को हमने सुना, अभी इक्कीस प्रश्न और हैं। सेवा किसकी करनी चाहिए? पुरुषोत्तम की। पुरुषोत्तम क्या है? उत्तम पुरुष किसे कहते हैं? सेवा किसे कहते हैं? गोत्र किसे कहते हैं? और गोत्र हम चिदानंद को कहते हैं तो चिदानंद ही गोत्र क्यों है? इस तरह के अनेक प्रश्न हैं अभी, जिन प्रश्नों का उत्तर हम सुनेंगे कल की चर्चा में। अभी के लिए समय पूरा होता है। चौपाई दोहराइए। सतगुरु ब्रह्मानंद है, सूत्र है अक्षर रूप, शिखा सदा इनसे परे, चेतन चिद जो अनूप, चेतन चिद जो अनूप। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सद्गुरु महाराज।